हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का Nirman Educational India चैनल में स्वागत है। और हम लोग तो समझ चुके हैं आईसीटी क्या है और आज हम लोग समझेंगे टेक्नोलॉजी के बारे में। टेक्नोलॉजी आखिर क्या अपना रोल निभाता है curriculum निर्माण में। तो सबसे पहले तो हम लोग समझेंगे कि आखिर टेक्नोलॉजी किसे कहते हैं। नवीनतम ज्ञान को टेक्नोलॉजी कहा जाता है, जिससे किसी भी चीज़ की महत्ता बढ़ जाती है। अगर शिक्षण तकनीकी का उपयोग पाठ्यचर्या के सुधार के लिए लिए होना है तो शिक्षक और बच्चों को केवल उपभोक्ता की तरह नहीं बल्कि सक्रिय उत्पादकों के रूप में देखना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे है टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी क्या है? वो है जो एकदम साधारण चीज़ ऐसे मानी कि जैसे आप समझने का कोशिश कीजिए। आज जो लौह अयस्क है, इस्पात मतलब इस्पात उद्योग का क्या कहा जाता है, सारे जो उद्योग है उस उसका रीढ़ कहा जाता है इस्पात उद्योग को। तो सिंधु सभ्यता के टाइम में भी पठार थे, उस समय भी पर्वत थे, उस समय भी खनिज था, लौह अयस्क था, लेकिन क्या था उस समय का लोग बस तांबा से का और कांस्य युगीन सभ्यता था, परिचित थे, लोहा से परिचित नहीं थे। तो क्या था वो हमारे लिए क्या था, एक बस बस एक पठार के रूप में था, मतलब उसका कोई यूज नहीं था। लेकिन जब पैंतीस सौ मतलब तीन हज़ार साल पहले जब महापाषाण काल में यानी मेगालिथ के टाइम में जब हम हम लोग लोहे से परिचित हुए तब उसका इम्पोर्टेंस बढ़ा, धीरे धीरे टेक्नोलॉजी का विकास हुआ और टेक्नोलॉजी ने लौह इस्पात को इतना महत्वपूर्ण बना दिया कि आज वह सारे उद्योगों का रीढ़ कहा जाता है। तो कहा जाता है कि टेक्नोलॉजी और टाइम ऐसा महत्वपूर्ण चीज़ है जो किसी भी चीज़ को कब मूल्यवान बना दे उसका कोई अंदाज नहीं है। तो क्या कहा जाता है, समय बहुत बलवान होता है। तो उसी प्रकार आज देखिए हर चीज़, कौन ऐसा चीज़ है जहाँ पे आपको लोहा देखने को नहीं मिलेगा, कहीं ना कहीं हर चीज़ में मिश्र धातु के रूप में यूज किया जाता है। आपके यहाँ सेफ्टी पिन होगा, चम्मच होगा, हमारे यहाँ सारी चीज़ें हैं, ये सब में क्या होती है, लौह इस्पात से ही ये सब चीज़ें बनी रहती हैं। तो ये क्या है, सब टेक्नोलॉजी का ही परिणाम है। तो यहाँ हम लोग समझेंगे शिक्षण तकनीकी का अनुभव कराने के लिए आ, लिए खंड से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक प्रत्येक स्कूल में इसकी तकनीकी सुविधाएँ मुहैया करवाई जानी चाहिए। बच्चों को मल्टीमीडिया इंस्ट्रूमेंट और सूचना संप्रेषण तकनीकी के उपयोग के साथ उपलब्ध करवाए और उन्हें जोड़कर अपनी खुद की रचनाएँ बनाएँ और उनमें अपने अनुभव प्रस्तुत करने के लिए कहा जाए। देखिए यहाँ हम लोग क्या समझेंगे, यहाँ समझेंगे कि शिक्षण तकनीकी तकनीकी का अनुभव कराने के लिए खंड से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक, यानी खंड किसको बोला जाता है, ब्लॉक लेवल जिसमें बीडीओ रहते हैं, बीडीओ वीडियो विलेज लेवल पर बीडीओ होते हैं, ब्लॉक लेवल पर बीडीओ होते हैं। तो यहाँ खंड से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक यानी नेशनल लेवल तक स्कूल में टेक्नोलॉजी सुविधाएँ भी मौजूद करानी चाहिए। बच्चों को मल्टीमीडिया इंस्ट्रूमेंट और सूचना संप्रेषण तकनीकी के उपकरण सीधे उपलब्ध करवाया जाए। उन्हें छूट भी हो कि उन्हें जोड़ जोड़ कर अपनी खुद की रचनाएँ बनाएँ और उनसे अपने अनुभव प्रस्तुत करने के लिए कहा जाए। तो बच्चों को अपनी सृजनात्मक कल्पनाशीलता के निखारने का अवसर मिलेगा। देखिए, अभी भी जाके देखिए, बहुत स्कूल है जिसमें क्या है लेबोरेटरी मतलब प्रयोगशालाएँ बढ़िया ढंग से नहीं बनाई गई है और उसमें सारे इंस्ट्रूमेंट भी नहीं है। अब बच्चे जाते हैं प्रयोग करने तो क्या होता है, साइंस के लेबोरेटरी में जाते हैं तो कोई चीज़ें नहीं रहती है। बच्चे को वाई फील होता है कि भाई सारी सुविधाएँ नहीं हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि अरेंज व्यवस्था जो भी है, स्कूल के, स्कूल हुआ, कॉलेज हुआ, उस लेवल के जो भी अथॉरिटी है उनको ये कर्तव्य बनता है, चाहे टीचर का, कि उन्हें सारे चीज़ का व्यवस्था कराया जाना चाहिए। और इस प्रकार बच्चे क्या होंगे, वो तोड़ेंगे, जोड़ेंगे, सीखेंगे और इस प्रकार उनमें क्रिएटिविटी आएगी और सृजनात्मक कल्पनाशीलता के निखारने के अवसर मिलेंगे। सीडी आधारित कंप्यूटरों की बजाय नेट से जुड़े कंप्यूटरों के प्रयोग को बढ़ावा देकर ग्रामीण और दूर के इलाकों में पाठ्यचर्या सुधार का प्रभाव पहुंचेगा। नए विचार और सूचनाओं को पहुँचाने के लिए उनका प्रयोग हो पाएगा। देखिए, पहले क्या था कि सीडी का यूज़ किया जाता था, लेकिन सबसे बेस्ट क्या है अभी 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 सबसे बेस्ट आपको कंप्यूटर है। बच्चों को सीडी के बजाय क्या किया जाए, कंप्यूटर का प्रयोग किया जाए और इंटरनेट का हर जगह सुविधा रहे, जिससे बच्चे क्या है ज्ञान को हासिल करें, उनको कोई समस्या ना हो। ग्रामीण इलाकों में भी ध्यान दिया जाए कि बच्चों को को कंप्यूटर की सुविधाएँ दी जाए, जिससे वो अपने ज्ञान का क्या करें, उसका संवर्धन कर पाए। माध्यमिक स्कूल की जिस पाठ्य पुस्तक में राजस्थान के इतिहास और मीरा का उल्लेख रहता है, उसमें मीराबाई का एक भजन भी शामिल किया जाए और यह भी बताया जाए कि वह भजन कहाँ से मिला, ताकि विद्यार्थी एम एस सुब्बलक्ष्मी की आवाज़ में मीराबाई का भजन सुन सके। हम सभी जानते हैं कि राजस्थान के लिए जो मीराबाई मीराबाई है कितनी फेमस है। वो रविदास की भक्त थी, बहुत ही कृष्ण की, रविदास की मतलब उनके गुरु थे और कृष्ण के भक्त थे और बहुत ही भक्ति आंदोलन में उनका बहुत ही उनका भी नाम आता है। जैसे जैसे कबीर का आता है, रामानंद का आता है, रैदास का आता है, वैसे ही मीराबाई का भी आता है। तो इस प्रकार हमारा curriculum निर्माण में मीराबाई का भजन को भी शामिल किया जाए और किया जाए और साथ ही कंप्यूटर पे क्या उनको सुनाया जाए किसकी आवाज़ में, जो उनके भजन अब तो वो थोड़े अभी आएँगे गाने, दूसरे कोई ना गाएगा। तो एम एस सुब्बलक्ष्मी की आवाज़ में वो गाए और बच्चे सुन सके कि कितना खूबसूरत ढंग से वो भजन बनाई है, जिससे बच्चों को क्या है एजुकेशन प्राप्त करने में उबाऊ ना हो, हो, हो। तो इस प्रकार टेक्नोलॉजी हमें मदद करता है कि भाई एजुकेशन भी दिया जाए और प्लस जो पहले के भक्ति आंदोलन, सूफ़ी आंदोलन के जो हैं, उनके बहुत अच्छे अच्छे उनके भजन थे, उसे भी बच्चों को सुनाया जाए, जिससे बच्चों में क्या होगा, सभ्यता एवं संस्कृति से बच्चे अपने परिचित हो पाएँगे। गणित और विज्ञान और शारीरिक रूप से असमर्थ बच्चों के लिए टेक्नोलॉजी बहुत ही आवश्यक है। टेक्नोलॉजी जैसे मानिए कि कोई फिजिकली मतलब डिसेबिलिटी है, कहने का मतलब दिव्यांग बच्चे हैं तो जैसे बच्चे को अगर आँख से आँख से आँख से नहीं ये है तो उसको सुनने का ऑडियो दिया जाए, अगर कान से है तो भाई वीडियो दिया जाए, जिससे बच्चे क्या हो, उनको समझने में उनको आसानी हो। तो ये सारी चीज़ें में कौन अपना रोल महत्वपूर्ण निभाता है? टेक्नोलॉजी निभाता है। आप देखिए उपकरण और प्रयोगशालाएँ, उपकरण और प्रयोगशालाएँ, उपकरण और प्रयोगशालाएँ। पाठ्यचर्या के क्षेत्र स्कूल को एक सृजनात्मक स्थान बनाने के लिए लक्ष्यों को पूरा करने में तभी मदद होगा जब तकनीकी का प्रयोग होगा। देखिए हमारा जो curriculum है, उसका जो भी एरिया एरिया है, स्कूल है, उसमें यदि हम चाहते हैं कि बच्चे क्रिएटिविटी को अपनाए, उनमें सृजनात्मक शक्तियों का विकास हो, वे अपने लक्ष्य को पूरा कर पाए, तो हमें टेक्नोलॉजी को किसी भी हाल में अपनाना ही होगा। जब तक हम टेक्नोलॉजी को नहीं अपनाएँगे तब तक बच्चे क्या होंगे, शिक्षा में उबाऊ फील करेंगे। टी एल एम के प्रयोग से बच्चे मूल्यवान अनुभव दे सकते हैं, टी एल एम का प्रयोग भी किया जाए। और तकनीकी बच्चों की इंद्रिय एवं क्षमता के प्रशिक्षण में साक्षरता को समृद्ध करने में, शांति संस्कृति को विकसित करने में सजीव भूमिका निभाती है। देखिए हमारा जो टेक्नोलॉजी है, बच्चों की जो इंद्रियाँ है उनको एक्टिव करने में और उनके कैपेसिटी को बढ़ाने में, उन्हें ट्रेंड करने में, उनके साक्षरता यानी पढ़ना लिखना सिखाने को सिखाने में, शांति शांति एवं सभ्यता सिखाने में और संस्कृति एवं सभ्यता के प्रति परिचित करवाने में, सब में क्या है, हमारा टेक्नोलॉजी बहुत ही बड़ी भूमिका निभाती है। बच्चों को क्या करें, कंप्यूटर खोल दे, उसमें दिखाए कि देखो भाई ये क्या है, ये राजस्थान है, तो राजस्थान का यहाँ पे देखो तो ये गुजरात है, गुजरात का देखो डांस क्या है, यहाँ पे कैसे डांडिया खेला जाता है, कैसे केरल है, केरल में देखो यहाँ पोंगल कैसे मनाया जाता है, कैसे नाव प्रतियोगिता हो रही है। तो बच्चे क्या होंगे, अब केरल उतना दूर है, उतना दूर तो ले जाना बच्चों को संभव नहीं है, छोटे छोटे बच्चों को। तो हम टेक्नोलॉजी का उपयोग करके ही सारे हमारे हमारे देश में जो सोलह प्रकार की जलवायु पाई जाती है, सभी से हम बैठे बैठे उसको क्या कर सकते हैं, परिचित करवा सकते हैं। तो वो कैसे परिचित होंगे, जब तक टेक्नोलॉजी हम नहीं अपनाएँगे तब तक नहीं होगा। ग्रामीण इलाकों की विज्ञान प्रयोगशालाएँ दीनहीन है। अभी भी ग्रामीण स्कूलों में कोई सुविधाएँ नहीं है, अभी भी वहाँ के बच्चों को सही प्रकार से कुछ उपलब्ध नहीं है। आवश्यक है पर्याप्त संसाधनों वाली प्रयोगशालाएँ स्कूलों में उपलब्ध हो।
इस प्रकार प्रयोगशालाएँ वहाँ पे बढ़िया ढंग से खुले और उसका व्यवस्था की जाए, बहुत ही आवश्यक है, जिससे बच्चों को पर्याप्त सुविधाएँ मिल सके और बच्चे क्या करें, अपने सृजनात्मक शक्तियों को विकसित कर पाए। प्रभावी शिक्षण के लिए आजकल शैक्षिक तकनीकों पर बड़ा ही ज़ोर दिया जाता है। अब स्कूल में कंप्यूटर आधारित शिक्षा का चलन बढ़ा है, लेकिन अब देखिए हर स्कूल में एक कंप्यूटर टीचर रहता है, एक प्रयोगशालाएँ रहती है। तो अभी तो ध्यान दिया जा रहा है, इसका चलन भी बढ़ा है। तो कुछ इलाकों में अध्यापन में रेडियो और टेलीविज़न का इस्तेमाल भी बढ़ा है। कहीं कहीं रेडियो का भी प्रयोग किया जाता है और बच्चों का बच्चों को पढ़ाई उबाऊ न लगे तो टेलीविज़न का भी उपयोग किया जाता है। Use of other technological resource है और भी टेक्निकल रिसोर्सेज है जिसे हम समझने का कोशिश करेंगे। एक है इंटरनेट। इंटरनेट तो आपको पता है पूरा भू मतलब एकदम भूचाल क्रांति ला दिया है दुनिया में। और ये टीचर और स्टूडेंट दोनों के लिए क्या है, एकदम वरदान साबित है, साबित हुआ है। इंटरनेट के मदद से सब कुछ सब कुछ ज्ञान, सब कुछ प्राप्त किया जा सकता है, यानी सभी प्रकार के ज्ञान को हासिल किया जा सकता है। इंटरनेट हमारा बहुत बड़ा गुरु हो गया है। गूगल पे जाइए, सर्च कीजिए, जानिए देश विदेश में क्या हुआ, एंशिएंट टाइम में क्या हुआ, हड़प्पा सभ्यता क्या था, मौर्य काल कैसा था, फिर मेडाइवल में आइए दिल्ली सल्तनत कैसा था, फिर आपको मॉडर्न में मॉडर्न में कितने आंदोलन हुए, कितना योगदान रहा, सारा जानकारी हासिल कीजिए घर बैठे बैठे। ना ही टीचर का ज़रूरत है, अपने कीजिए, जो फंसे वहाँ जाकर टीचर से पूछिए। जहाँ मानिए टॉपिक क्रिटिकल है, जहाँ अटक गए कि भाई समझ में नहीं आ रहा है तो टीचर तो है ही, तो ये बहुत ही मदद करता है। फिर देखिए ई बुक है, मानिए कि हमारे पास अभी जैसे लॉकडाउन है, कोविड नाइन्टीन के चलते अभी जो एक साल से लॉकडाउन रहा है, तो मानिए कि सब चीज़ सारी दुकानें बंद, और इस समय बच्चे कहेंगे अरे मुझे मैं मुझे सी टेट का एग्ज़ाम देना है, एस एस टी इतना टफ आ रहा है, कैसे पढ़ें, मेरे पास तो N C R T six to eight का है ही नहीं, फिर क्या करें। तो देखिए कितना आसान हो गया है कि हम ये अपना नेट ऑन करेंगे और ई बुक ऐप डाउनलोड करेंगे, वहाँ पे सारे बुक अवेलेबल है। सिक्स टू एट का N C R T download कीजिए, मज़ा से घर बैठे पढ़िए, ज्ञान हासिल कीजिए। तो इस प्रकार यह भी इंटरनेट के ही उपयोगी चीज़ों में से एक है। इसकी मदद से कोई भी छात्र कोई भी किताब पढ़कर उसका ज्ञान प्राप्त कर सकता है, इसे ही ई बुक कहा जाता है। फिर ब्लॉग्स देखिए, ब्लॉग्स में क्या होता है, सभी व्यक्ति अपना अपना कुछ ना कुछ अपना विचार रखते हैं, अपना थिंकिंग रखते हैं। तो इंटरनेट के अनेक फ़ायदों में से एक क्या है, ब्लॉग्स है। यह ऐसी जगह है जहाँ हर व्यक्ति किसी एक चीज़ पर लिखते हैं और एवं ज्ञान देते हैं, उसे पढ़कर बहुत से छात्र छात्राएँ नई चीज़ों के बारे में जान सकते हैं। अब देखिए, अब ब्लॉग्स में क्या होता है, एक ही चीज़ पर सबको, जैसे मानिए कि डॉरी सिस्टम है तो कोई उसका पॉजिटिव बताएगा, कोई निगेटिव बताएगा। तो इससे क्या होगा, जब उसे पढ़ेंगे तो हमारे क्या होगा, ज्ञान में संवर्धन होगा, इन्हेंस होगा हमारा knowledge, और इस प्रकार ये बहुत ज़्यादा ये भी इम्पोर्टेंट है हमारे लिए।
अब फोर्थ में आइए इंटरैक्टिव व्हाइट बोर्ड। देखिए इंटरैक्टिव व्हाइट बोर्ड क्या होता है, टच स्क्रीन होता है, जो आजकल देख रहे होंगे आप लोग यूट्यूब पे पढ़ाए टीचर लोग पढ़ाते हैं स्क्रीन द्वारा ऐसे टच कर करके। तो ये एक बड़ी स्क्रीन है जिसे स्पर्श के द्वारा पढ़ाया जा सकता है, इससे भी बच्चों को बहुत ही फ़ायदा मिलता है। और देखिए एक ऑनलाइन फॉर्म होता है, यह एक पेड़ की तरह है जिसकी शाखाएँ बच्चे हैं। देखिए यह एक पेड़ हो गया और उसकी शाखाएँ बच्चे हो गए, जो एक दूसरे को पढ़ने और पढ़ाने में बढ़ाने में मदद करते हैं। छात्र एक दूसरे के साथ वार्तालाप करते हैं। ऑनलाइन फॉर्म में क्या होता है, ए, एक बच्चा कुछ बोला, फिर दूसरा बच्चा बोला, अब एक दूसरे से चैटिंग कर रहे हैं, तो क्या होता है वाइगोत्स्की ने क्या मतलब वाइगोत्स्की का क्या करना है कि बच्चे जो होते हैं अंतःक्रिया द्वारा सीखते हैं, यानी एक दूसरे से इंटरेक्ट हो रहे हैं और सीख रहे हैं। तो इसमें ऑनलाइन फॉर्म क्या है, एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ऑनलाइन फॉर्म क्या होता है, इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो इस प्रकार टेक्नोलॉजी हमारे लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण है। और अभी के अभी देखिए, अभी बहुत चीज़ें हैं जो टेक्नोलॉजी के ऊपर काम कर, जैसे प्रोजेक्टर है, प्रोजेक्टर द्वारा भी पढ़ाया जाता है, वो भी एक टेक्नोलॉजी का ही रूप है। फिर आपको देखिए एक एजुकेशनल एक सैटेलाइट है, मतलब एडुसेट एडुसेट द्वारा भी शिक्षा प्राप्त किया जाता है। तो एडुसेट एक शिक्षा मतलब एजु एजु ये जो एडुसेट है वो क्या है, एक शैक्षणिक उपग्रह है जिसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान द्वारा स्थापित किया गया है। इसे भी शिक्षा में बहुत ज़्यादा मतलब मदद मिला है। तो इस प्रकार टेक्नोलॉजी के महत्व को हम नहीं भूल सकते हैं। जो जो चीज़ें हमारे किसी उपयोग के लिए नहीं है उसको भी इम्पोर्टेंट बना देती है, ऐसा हमारा टेक्नोलॉजी है। पहले गोबर क्या था, गोबर बस एक ऐसे ही गोबर था, बस गोबर था, उसका हम लोग क्या करते थे और उसको किसान क्या करते थे, खेतों में छींटने के काम में लाते थे कि हमारा फसल अच्छा होगा। लेकिन वहीं देखिए उसे गोबर गैस बन गया। जल था तो जल का तो कमी नहीं है, हम लोग को तो अच्छी तरह से मालूम है कि हमारी पृथ्वी पर इकहत्तर परसेंट क्या है, महासागरीय जल है। और आपको टू पॉइंट सेवन क्या होता है, और और देखिए जो twenty nine twenty nine percent क्या होता है, जैसे माने कि उनतीस परसेंट पूरा हमारा जो पृथ्वी है महासागरों से भरा है, ठीक है, पूरा महासागर है, और ट्वेंटी नाइन परसेंट भूमि है। तो इसी में देखिए कि आपको इसमें पीने वाला मात्र देखिए, पीने वाला पानी मात्र टू पॉइंट सेवन है, nine ninety seven point three percent क्या है आपको जल है जो अलवणीय है, जिसको पिया नहीं जा सकता है, हमारे काम का नहीं है। टू पॉइंट सेवन परसेंट जल हमारे काम का भी है, तो उसमें मान लीजिए कि पूरा बर्फ़ से ग्लेशियर से ढका है, तो वो हमारे काम का नहीं है। एक परसेंट ही जल है जिसका हम लोग यूज कर पाते हैं। तो उसमें से भी देखिए आप लोग नदी तालाब का जो जल है उसमें मतलब उसमें यंत्र लगाकर क्या किया जाता है, विद्युत उत्पन्न किया जाता है। हवा द्वारा भी विद्युत बनाया जाता है। तो ये सब क्या हमारे लिए भूतापीय ऊर्जा तैयार किया जाता है। ये सब क्या है, टेक्नोलॉजी का ही तो कमाल है कि आज पहले हम लोग धरती पर रहते थे, आज आज क्या हो रहा है, आज लोग चाँद पे जा रहा है। तो इस टेक्नोलॉजी का ही एक ये है। तो इसीलिए टेक्नोलॉजी हमारे लिए क्या है, बहुत ही एक वरदान साबित हुआ है और इसके इसके हम लोग वरदान को भूल नहीं सकते हैं, जो इतना इम्पोर्टेंस चीज़ों को बना दिया है। तो इस प्रकार टेक्नोलॉजी में आपको एक प्रोजेक्टर भी आता है और प्रोजेक्टर का भी बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंस है हमारे लिए। तो thanks. जय हिंद, जय भारत।